नमस्कार। आज हम मांग के बारे में अध्ययन करेंगे। मांग के बारे में अध्ययन करते हुए हम इसकी परिभाषा, नियम, विशेषता, वक्र, इसका वक्र कैसे बनता है, इसके अपवाद और उदाहरणों के बारे में अध्ययन करेंगे। इसका अध्ययन करते वक्त हमें ये ध्यान रखना है कि मैंने इसके पीडीएफ पहले भेज दिए हैं, तो आपने उनका, उनकी रीडिंग कर ली होगी, ये मानते हुए हम अब आगे इसको समझने का प्रयास करते हैं। अर्थशास्त्र में जो पहला सोपान है वो मांग है। मांग एवं पूर्ति दो महत्वपूर्ण स्तंभ हैं अर्थशास्त्र के। इन दोनों के द्वारा ही हम संपूर्ण बाजार व्यवस्था को समझ सकते हैं। बाजार में कुछ वस्तुएँ सस्ती भी होती हैं, कुछ महँगी भी होती हैं। कुछ वस्तुओं का बहुत बड़ा स्टॉक बाजार में उपलब्ध होता है, लेकिन कुछ वस्तुएँ कम उपलब्ध होती हैं। ये सब चीज़ें इसकी मांग और पूर्ति पर ही डिपेंड करती हैं। वस्तुओं की कीमतें किस तरह की होंगी, ज़्यादा होंगी, कम होंगी, ये इस पर डिपेंड करता है कि वो वस्तु उपभोक्ताओं के लिए कितनी ज़रूरी है, उसकी मांग कितनी ज़्यादा है अथवा कम है। अब हमने ये समझ लिया कि मांग क्यों ज़रूरी है, मांग का अध्ययन क्यों ज़रूरी है, बाजार व्यवस्था में यह किस तरह से कार्य करती है। परंतु मांग होती क्या है? सामान्य अर्थ में अगर हम देखें तो किसी वस्तु को पाने की इच्छा को हम मांग कहते हैं। किसी वस्तु के उपभोग की इच्छा हमारी मांग होती है। लेकिन अर्थशास्त्र में केवल किसी वस्तु को पाने की चाह मांग नहीं कही जाएगी। उसको मांग कहलाने के लिए यह ज़रूरी है कि हम उस वस्तु की निश्चित कीमत को ज्ञात करें और वह निश्चित कीमत किसी निश्चित समय में बताई जाए। तो जब किसी वस्तु की मात्रा को उसकी निश्चित कीमत और निश्चित समय के साथ जोड़ा जाता है तब वह उसकी मांग बन जाती है। जैसे हम यहाँ एक उदाहरण देखते हैं। कि मान लीजिए पेंसिल की मांग का हम अध्ययन करें तो पाँच रुपये प्रति पेंसिल के हिसाब से यदि किसी व्यक्ति को दस पेंसिल चाहिए, पाँच रुपये प्रति पेंसिल के हिसाब से किसी व्यक्ति को दस पेंसिल चाहिए तो यह इसकी मांग कहलाएगी। इसकी परिभाषा पढ़ते हैं हम। प्रोफेसर मेयर्स के अनुसार क्रेता की मांग उन सभी मात्राओं की तालिका होती है जिन्हें वह उस सामग्री के विभिन्न संभावित मूल्यों पर किसी निश्चित समय में खरीदने के लिए तैयार रहता है। ठीक है, तो किसी वस्तु की पाने की चाह को मांग कहलाने के लिए उसमें कुछ तत्व, कुछ अवयव ऐड करना ज़रूरी है। यदि वो अवयव उस चाह के साथ नहीं जुड़े होंगे तो वस्तु की मांग जो है वो केवल इच्छा बन के रह जाएगी। ठीक है, तो ये ज़रूरी अवयव जो हैं ये है सबसे पहले किसी वस्तु को पाने की इच्छा। किसी वस्तु की मांग के बारे में जानने के लिए सबसे पहली जो चीज़ है कि मन में किसी वस्तु के लिए इच्छा उत्पन्न होनी चाहिए। कोई भी वस्तु हम तब तक नहीं खरीदेंगे जब तक हमारी इच्छा उस वस्तु को खरीदने की नहीं होगी। तो हमारी आ, किसी वस्तु के प्रति मांग हो, उसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले उसको, उस वस्तु को उपभोग करने की इच्छा हो हमारे मन में। ठीक है, दूसरी है खरीदने की क्षमता। अब केवल इच्छा उस वस्तु की मांग नहीं बनेगी। कोई सामान्य व्यक्ति जो दस हज़ार रुपये प्रति महीना कमा रहा है या आठ हज़ार या जो भी सामान्य व्यक्ति है, अगर वो ये इच्छा करे कि आज मैं मर्सिडीज़ में बैठूं, मर्सिडीज़ खरीद लूँ, तो ये उसकी सिर्फ इच्छा ही कहलाएगी, उसकी मांग नहीं कहलाएगी, क्योंकि वो उसकी खरीदने की क्षमता से बाहर है। तो जो दूसरी चीज़ है मांग के लिए वो है खरीदने की क्षमता। तो यदि कोई उपभोक्ता कोई चीज़ खरीदने की इच्छा रखे और उसके पास उस वस्तु को खरीदने की इच्छा के साथ साथ उस वस्तु को खरीदने की क्षमता भी हो, तब वह वस्तु मांग कहलाएगी। ठीक है, तीसरा, खर्च करने की तत्परता। साधन उपलब्ध हैं लेकिन उनको खर्च करने की इच्छा नहीं है।
ठीक है, किसी वस्तु को पाने की इच्छा तो है, साधन भी हैं, लेकिन उन साधन को या उन रुपयों को खर्च करने की इच्छा नहीं है तो वो वस्तु मांग नहीं कहलाएगी। ठीक है, तो इच्छा, साधन और उन साधनों को लगाने की या उनको व्यय करने की तत्परता भी मांग के लिए ज़रूरी अवयव है। चौथा है निश्चित मूल्य। अब किसी वस्तु की इच्छा को हम मांग के रूप में व्यक्त करें, इसके लिए ज़रूरी है कि उस वस्तु का कोई निश्चित मूल्य हो। ठीक है, तभी उस वस्तु के बारे में बताया जा सकेगा कि इस निश्चित मूल्य पर इस वस्तु की इतनी इकाइयाँ मांग के रूप में व्यक्त की गई हैं। जैसे हम इसी में एक उदाहरण है, उसके बारे में देखते हैं कि दो किलो चीनी चाहिए तो हम कहेंगे कि तीस रुपए प्रति किलो के हिसाब से दो किलो चीनी मांग है या चाहिए। ठीक है, तो एक निश्चित मूल्य किसी वस्तु को मांग के रूप में व्यक्त करने के लिए बताया जाना ज़रूरी है। पांचवा है निश्चित समय। सभी इन अवयवों के साथ साथ यह भी ज़रूरी है कि उपभोग को उपभोग का कोई निश्चित समय होना चाहिए। उपभोक्ता अपनी इच्छा को किसी निश्चित समय के लिए व्यक्त करे। हो सकता है कि निश्चित समय में उसकी इच्छा है और उसके बाद उसकी उस वस्तु को पाने की चाह ख़त्म हो जाए या बढ़ जाए या फिर यह चाह जो है वो दूसरी वस्तु के लिए हो जाए। तो मांग के रूप में किसी वस्तु की इच्छा के को व्यक्त करने के लिए ज़रूरी है कि एक निश्चित समय भी दिया हुआ होना चाहिए। अब मांग के बारे में जानने के बाद हम जानते हैं कि मांग तालिका क्या होती है। सीधा सीधा मांग तालिका का मतलब है कि विभिन्न मूल्यों पर किसी वस्तु की इकाइयों के बारे बारे में व्यक्त करना, किसी इकाइयों को, इकाइयों की संख्या को व्यक्त करना, विभिन्न मूल्यों पर किसी वस्तु की मांग मात्रा को बताना मांग तालिका कहलाता है। मांग तालिका दो तरह की होती है, व्यक्तिगत मांग तालिका और बाजार मांग तालिका। अब व्यक्तिगत मांग तालिका एक व्यक्ति, किसी भी एक खरीदार, एक उपभोक्ता की मांग तालिका होती है। एक व्यक्ति की मांग की विभिन्न इकाइयों को विभिन्न मूल्यों पर व्यक्त करना व्यक्तिगत मांग तालिका होती है। केवल किसी एक व्यक्ति विशेष द्वारा निश्चित समय में की गई वस्तु के विभिन्न संभावित मूल्यों पर मांग की मात्राओं की सूची होती है। वस्तु के विभिन्न मूल्यों पर एक व्यक्ति जो वस्तु की मात्राओं को खरीदना चाहता है उसको बताना व्यक्तिगत मांग तालिका है। इसमें हम बाईं तरफ वस्तु के विभिन्न मूल्य लिखते हैं और दाईं तरफ उपभोक्ता द्वारा की गई मांग लिखते हैं। इस तालिका में हम देख सकते हैं, यहाँ बाईं तरफ प्रति इकाई मूल्य लिखा गया है और दाईं तरफ उस प्रति इकाई मूल्य पर एक व्यक्ति की कितनी मांग होगी। इसमें हम देख सकते हैं कि व्यक्तिगत मांग संतरे का मूल्य, ठीक है, संतरे का मूल्य यानी एक संतरे का मूल्य है, इसमें एक प्रति इकाई संतरे की कीमत है और इसमें उस प्रति इकाई कीमत पर कितनी कुल मांग होगी। तो एक रुपये जब इसकी कीमत होती है तो व्यक्ति नब्बे इकाई संतरे का, संतरे की मांग करता है। इसी तरह जैसे जैसे मूल्य बढ़ता जाता है, दो रुपये पर उसकी मांग घटकर अस्सी रुपये हो जाती है, तीन पर सत्तर, चार पर साठ और पाँच रुपये प्रति इकाई संतरे का मूल्य होने पर उसकी मांग पचास रुपये रह जाती है। तो इसकी प्रवृत्ति को हम देख के पता लगा सकते हैं, जैसे जैसे मूल्य बढ़ रहा है वैसे वैसे संतरे की मांग कम हो रही है। दूसरी होती है बाजार मांग तालिका। बाजार मांग तालिका का मतलब है कि बाजार में उस वस्तु के जितने भी खरीदार हैं उन सभी की मांग का कुल मूल्य वस्तु की कीमत पर उन सभी खरीदारों की मांग का कुल मूल्य, इसमें हम मांग का कुल मूल्य मतलब मांग की आ, कुल इकाइयाँ, जैसे एक खरीदार ने दस इकाई प्रस्तुत की, दूसरे ने बीस और तीसरे ने पाँच, तो कुल मांग हो गई दस और बीस तीस और पाँच उसमें जोड़ के पैंतीस। इस तरह से हम मान लीजिए कि बाज़ार में तीन खरीदार हैं, उन तीनों खरीदार, जैसे कि ये तालिका दिखाई गई है, तीन खरीदार ए, ए, बी और सी तीन खरीदार हैं और यहाँ पर संतरे की का मूल्य प्रति इकाई बताया गया है। अब एक रुपये प्रति इकाई होने पर ए के द्वारा नब्बे इकाई मांगा जाता है, बी के द्वारा सत्तर और सी के द्वारा एक सौ सत्तर। ठीक है, तो अब इन तीनों को जोड़ के एक रुपये जब मूल्य होता है तो तीनों की कुल मांग मात्रा कितनी होगी, ये इन तीनों के जोड़ द्वारा पता लगाया जा सकता है, जो कि यहाँ पर तीन सौ तीस दी हुई है। ध्यान से देखिए, यहाँ पर कुल जो आ, मांग है तीनों व्यक्तियों द्वारा वो तीन सौ तीस दी हुई है। ठीक है, इसी तरह जैसे जैसे मूल्य बढ़ता है तीनों खरीदारों की मांग जो है वो घटती जाती है। ए की अस्सी हो गई, बी की साठ हो गई और तीस सी की एक सौ साठ हो गई और तीनों की जो कुल मांग है वो घटकर तीन सौ हो गई। इसी तरह तीन रुपये मूल्य होने पर दो सौ सत्तर, चार रुपये होने पर दो सौ चालीस और पाँच रुपये होने पर तीनों खरीदारों की जो कुल मांग है वो दो सौ दस हो गई। ठीक है, तो इस तरह हम किसी वस्तु की बाजार मांग को निकाल सकते हैं। यह मांग बाजार मांग होगी। इसमें भी हमने एक प्रवृत्ति देखी है कि जैसे जैसे संतरे का मूल्य जो है वो बढ़ता जाता है वैसे वैसे बाजार मांग जो है वो कम होती जाएगी। वस्तु के मूल्य और उसकी मांग में विपरीत संबंध होगा। अब हम मांग वक्र के बारे में अध्ययन करेंगे। मांग की तालिका को ग्राफ पेपर पर हम जैसे ही दिखाएँगे, रेखाचित्र जैसे ही उसका बनाएँगे, वो मांग वक्र कहलाएगा। जैसे कि हम एक यहाँ पर एक मांग वक्र हमने बनाया है, इसमें कीमत दिखाई गई है एक, दो, तीन, चार और पाँच। ठीक है, और यहाँ पर संतरे की मांग को दिखाया गया है। यहाँ काल्पनिक मूल्य और काल्पनिक मांग दिखाई गई है। एक रुपये पर इसकी पाँच इकाइयाँ मांग होती है, दो रुपये पर चार, तीन, तीन रुपये पर तीन इकाइयाँ संतरे की मांग होती है, चार रुपये पर दो इकाइयाँ और पाँच रुपये पर एक इकाई संतरे की मांग होती है। जैसे ही हम इसको रेखा चित्र में दिखाएँगे यहाँ एक हमें नीचे गिरती हुई रेखा डी डी प्राप्त होगी, जो इसका मांग वक्र है।